Good morning dear students, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है मेरे साथ। आइए आज के इस लेसन नंबर 13 में आपके साथ बात करते हैं बेसिक्स ऑफ म्यूजिक सीरीज के तहत आज के लेसन की। तो आज का टॉपिक है प्राचीन समय में श्रुतियों पर स्वरों की स्थापना। जी हाँ, टॉपिक आप समझ गए हैं। प्राचीन समय में यानी कि पहले के समय में, आज से सात आठ सौ साल पहले जो हमारे ग्रंथकार थे, बड़े-बड़े जो विद्वान थे संगीत के, उन्होंने श्रुतियों के किस नंबर पर स्वरों को स्थापित किया था। जो सात शुद्ध स्वर थे वो प्राचीन समय में किस श्रुति पर एडजस्ट किए गए थे, तो आइए उस पर बात करते हैं। तो प्राचीन समय में जो पहली, पहला जो स्वर था, जो सा था, वो चौथी श्रु-, चौथी श्रुति पे था। तो पहले मैं आपको क्रम बता देता हूं, पहले का क्रम क्या था। पहले क्रम ये था कि चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस और बाईस, ये श्रुतियों के मैंने आपको नंबर बताए हैं, जिन नंबर की श्रुति पर स्वर जो है स्थापित थे, सात शुद्ध स्वर। तो क्या नंबर था श्रुति का? चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस और बाईस। तो यानी कि पहले हम तीन ले लेते हैं श्रुतियां, चार, सात और नौ। तो चौथी श्रुति पर हमारा सा था, सातवीं श्रुति पर रे था, नौवीं श्रुति पर गंधार था, ग था। उसके बाद था तेरह, तेरहवीं श्रुति पर मध्यम था और उसके बाद आया सत्रह, बीस और बाईस। तो सत्रहवीं श्रुति पर, सतारहवीं श्रुति पर पंचम था, बीसवीं श्रुति पर हमारा धैवत स्वर था और बाईसवीं और आखिरी श्रुति पर हमारा निषाद स्वर था, जो शुद्ध निषाद था। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थी प्राचीन समय में प्राचीन विद्वानों द्वारा, प्राचीन संगीत ग्रंथकारों द्वारा बताई गई श्रुतियों पर स्वरों की स्थापना की व्यवस्था। ये मैंने आपके साथ आज शेयर की है। इसके बाद अगले लेसन में आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा एट प्रेजेंट हम जो है स्वरों को किस श्रुति पर रखते हैं, क्योंकि वर्तमान समय में, आधुनिक समय में श्रुतियों पर स्वरों की व्यवस्था या स्वरों की जो स्थापना है वो थोड़ी सी बदल गई है। तो उस पर भी मैं आपके साथ टॉपिक पर चर्चा करूंगा। अभी के लिए मैं अपना लेसन यहीं पर समाप्त करता हूं। आई होप आपको आज का यह लेसन अच्छा लगा होगा। ये हमें पता होना चाहिए डियर स्टूडेंट्स, एग्जाम के पर्पज से भी, अपने नॉलेज के लिए भी, और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आपको ये क्वेश्चंस काम आते हैं। तो इसीलिए मैंने आज का यह टॉपिक बनाया कि प्राचीन समय में श्रुतियों पर स्वरों की स्थापना कहां कहां पर थी। तो ये आपने याद कर लेना है। सीधा सा इसका मंत्र है चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस और बाईस। बस ये अंक रट लीजिए, चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस, बाईस। चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस, बाईस, ये श्रुति के नंबर हैं। इन नंबर की श्रुति पे हमारे सारे गामा प ध नि ये सात स्वर स्थापित थे। तो इसी के साथ ही आज का लेसन यहीं समाप्त करता हूं। आप मेरा ये लेसन देखते रहिए। Bye bye and have a music.